हरे कृष्णा, आज के प्रसंग में आपका हृदय से स्वागत है। कर्ण दुर्योधन से कहता है कि यदि शल्य महाराज मद्र देश के राजा उसके सारथी होंगे तो अर्जुन को हराना आसान है। दुर्योधन जाकर शल्य महाराज को कहता है। शल्य महाराज क्रोधित हो बोले, मैं एक राजा हूँ, किसी सारथी का पुत्र नहीं जो सारथी बनूं। मैं अपने स्तर से नीचे नहीं गिरूंगा। दुर्योधन बोला, कर्ण अर्जुन से अच्छा धनुर्धर है, परंतु उसके सारथी श्री कृष्ण हैं और उनका अपने रथ पर नियंत्रण उत्तम है। आपका भी अपने घोड़ों और रथ पर नियंत्रण उत्तम है, इसलिए आपसे निवेदन किया है। ये कहते हुए दुर्योधन ने कपटी जाल बिछाया और शल्य महाराज की श्री कृष्ण से तुलना की। शल्य महाराज ने मन ही मन कौरवों की पराजय की प्रार्थना करते हुए प्रस्ताव स्वीकार किया और युद्ध भूमि में उतर गए। कर्ण ने बोला, आज पांडवों की पराजय निश्चित है। इस पर शल्य महाराज ने उत्तर दिया, अपना अभिमान कम करो और युद्ध करो, बहादुरी दिखाओ। कर्ण बोला, मेरे लिए अर्जुन को हराना आसान है, व्यर्थ घमंड मत करो। अर्जुन ने शिव को हराया, चित्रसेन से युद्ध किया, दुर्योधन को बचाया। तुम तो विराट नगर से डर के भाग गए थे। कर्ण ने कहा, आप अपना कार्य कीजिए, रथ चलाइए। कर्ण ने युद्ध शुरू किया। उसके रथ को सत्यसेन और सुसेन ने घेर लिया। अर्जुन ने बाण चलाने आरंभ किए। कर्ण को पता था कि उसकी मृत्यु निकट है। काल देवता ने उसको चेतावनी दे दी थी कि भूमि देवी तुम्हारे रथ को अपने हाथों में पकड़ने जा रही हैं, और ऐसा ही हुआ। उसके रथ का पहिया मिट्टी में धंस गया। कर्ण ने शल्य महाराज को कहा कि उतरकर पहिया निकालने में मदद करें। वो कहता, मेरा काम बस रथ चलाना है और मैंने दुर्योधन को पहले ही कह दिया था, अगर मेरा अपमान करोगे तो मैं रथ छोड़कर चले जाऊंगा। और उन्होंने ऐसा ही किया और भूमि देवी अपने हाथों में रथ का पहिया पकड़े रहने लगी और इसी कारण कर्ण पराजित हो गए। सर्वं श्री कृष्ण अर्पणम।